हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखने जा रहे हैं आप WordPress की मदद से पूरी की पूरी website बगैर किसी लाइन ऑफ कोड लिखे किस तरह से बना सकते हैं। बहुत सारे लोग वेबसाइट्स बनाकर पैसे कमाना चाहते हैं, लेकिन उन्हें प्रोग्रामिंग बहुत ज़्यादा मुश्किल लगती है। वो कहते हैं कि उन्हें प्रोग्रामिंग नहीं आती। तो आज हम बगैर प्रोग्रामिंग सीखे सिर्फ और सिर्फ 60 मिनट के अंदर अंदर एक पूरी की पूरी website बनाना सीखेंगे, और ये सब हम करेंगे WordPress की मदद से, क्योंकि WordPress की मदद से आप बड़ी आसानी के साथ एक website तैयार कर सकते हैं। तो अगर आप भी WordPress को सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिएगा ताकि आपको हर एक पॉइंट क्लियर हो जाए। तो बगैर वक्त को ज़ाया किए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और देखते हैं कि website किस तरह से तैयार की जाती है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि WordPress को सीखते वक्त आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हम उसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं। तो ये हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो website बनाना स्टार्ट करने से पहले एक कॉन्सेप्ट हम समझ लेते हैं कि सर्वर क्या होता है आपके पास। तो let's suppose ये आपके पास इंटरनेट है और ये आपका कंप्यूटर है। अब आपकी जितनी भी वेबसाइट्स हैं लाइक फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर और जितनी भी दूसरी पूरी दुनिया की वेबसाइट्स हैं वो इंटरनेट के ऊपर मौजूद हैं। अब आपने अगर इन वेबसाइट्स में से किसी website को एक्सेस करना है तो आप इंटरनेट के ऊपर जाते हैं और इंटरनेट पे रिक्वेस्ट करते हैं कि मुझे ये वाली website शो कर दो। इंटरनेट आपको वो उस website को आपके कंप्यूटर पे लोड कर देता है। तो ये जो वेबसाइट्स हैं, ये वेबसाइट्स जिस जगह पर पड़ी होती हैं उसको आप सर्वर कहते हैं या उसको आप होस्ट भी कहते हैं। लाइक ये फेसबुक जिस जगह पर पड़ी है उस जगह को आप सर्वर या होस्ट कहते हैं। इसी तरीके से तमाम की तमाम वेबसाइट्स किसी न किसी सर्वर पर पड़ी होती हैं। लाइक फेसबुक का अपना सर्वर होगा, यूट्यूब का अपना होगा, ट्विटर का अपना होगा। इस तरह से हर website का अपना कोई ना कोई सर्वर होता है जहां पर उसका डाटा मौजूद होता है। तो let's suppose आपकी ये website है माय website जो आप बनाने जा रहे हैं। अब इसके लिए भी आपको कोई ना कोई सर्वर की ज़रूरत है। अगर आप इसे इंटरनेट पर लॉन्च करते हैं आपको इंटरनेट के ऊपर किसी सर्वर को बाय करना पड़ेगा, जिसको सादा अल्फाज में होस्टिंग भी कहते हैं, जहां पर आपकी इस website का सारा का सारा जो डाटा है वो मौजूद होता है। लेकिन इंटरनेट के ऊपर website को लॉन्च करने के लिए आप कुछ पैसे पे करने होते हैं। लेकिन फ़िलहाल हम website को इंटरनेट के ऊपर नहीं डाल रहे, हम website को सिर्फ बनाना सीखने लगे हैं। तो हमें सर्वर्स के ऊपर होस्टिंग पर परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हमें किसी न किसी सर्वर की ज़रूरत ज़रूर है ताकि हम इस website को डेवलप कर सकें। उसके लिए आप क्या करते हैं, आप अपने कंप्यूटर को ही सर्वर बना देते हैं, जिसको आप Local Server या Local host कहते हैं। तो अपने कंप्यूटर को Local Server या Local host बनाने के लिए आपको कुछ सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है।
उनमें से दो पॉपुलर जो सॉफ्टवेयर हैं, एक आपके पास है Xampp और दूसरा आपके पास है Wamp। इन दोनों में से किसी का भी इस्तेमाल करके आप अपने कंप्यूटर को Local Server या Local host बना सकते हैं और अपनी website को इस सर्वर के ऊपर हम बनाते हैं और बाद में हम इंटरनेट के ऊपर किसी होस्टिंग को परचेज़ कर लेते हैं और अपनी website को उसके ऊपर अपलोड कर देते हैं। ये तो बात की बात है। फ़िलहाल हम क्या करेंगे, अपने कंप्यूटर को सबसे पहले Local host या Local Server बनाएंगे Xampp और Wamp की मदद से। तो हम गूगल पर जाकर सर्च करेंगे Xampp डाउनलोड और इस फर्स्ट वाली website पर चले जाएंगे। तो यहाँ से इसका जो लेटेस्ट वर्जन होगा वो हम डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ से आपकी जो डाउनलोड है ये स्टार्ट हो जाएगी। तो ये हमारे पास डाउनलोड हो गई है। मैं अपने डाउनलोड के फोल्डर में जाता हूँ तो आपके पास ये सॉफ्टवेयर यहाँ पर आ जाएगा। आपने क्या करना है, जिसके ऊपर क्लिक करना है तो यहाँ पर जो Xampp है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे वो एक वार्निंग दे रहा है, आपने इस वार्निंग को इग्नोर करके जैसे आपने ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ये आपके पास इंस्टॉलेशन विंडो आ चुकी है। यहाँ पर आपने इस पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ये बताएगा कि आपने कहाँ पर इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। तो आपने इसे एज इट इज़ रहने देना है। लेकिन मेरे पास क्योंकि Xampp ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं इसका जो फोल्डर है थोड़ा वो चेंज कर दूंगा पोजीशन। मैं यहाँ पे Xampp 2 लिख रहा हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। नेक्स्ट आपने लैंग्वेज लिख लेनी है, आप जो भी लैंग्वेज में इसे करना चाहें, मैं इंग्लिश ही प्रेफर करूँगा आपको। तो हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। सो, यहाँ पर लिखा है setup is now ready to begin installing Xampp on your computer, यानी कि Xampp इंस्टॉल होने के लिए रेडी है। तो आपने जस्ट यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा। तो मेरे पास क्योंकि ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक नहीं कर रहा, लेकिन आपने जस्ट यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा। तो जब ये इंस्टॉल हो जाएगा आपने अपनी सी ड्राइव के अंदर चले जाना है। सी ड्राइव के अंदर आपको एक फोल्डर नज़र आएगा Xampp, ये यहाँ पर बॉटम के ऊपर आपको नज़र आ रहा है Xampp। और अगर आप दूसरा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं Wamp जो मैंने आपको बताया था, तो फिर आपको ये देखिए Wamp नज़र आएगा। आप दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने Xampp इंस्टॉल किया है तो हम यहाँ पर Xampp के फोल्डर के अंदर चले जाएंगे। तो इस तरह से इसका फोल्डर स्ट्रक्चर आपको नज़र आएगा। अगर आपने सक्सेसफुली Xampp को इंस्टॉल कर लिया है और कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर मुझसे पूछ सकते हैं। तो Xampp को इंस्टॉल करने के बाद हम एक दफ़ा फिर से जाएंगे अपने ब्राउज़र के ऊपर और अब हम इंस्टॉल करेंगे WordPress को। उसके लिए आप गूगल पे सर्च करेंगे WordPress डाउनलोड, तो सबसे ऊपर ये WordPress की ही website आपको शो हो जाएगी। आप इसको ओपन कर लें। यहाँ पर आपको ये नीचे नज़र आ रहा है WordPress 6.1.1, ये इसका लेटेस्ट वर्जन है। जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे तो कोई भी लेटेस्ट वर्जन हो सकता है। आपने सिंपली इस पर कर देना है डाउनलोड WordPress। तो यहाँ पर WordPress स्टार्ट हो जाएगी डाउनलोड होना। बहुत छोटी सी इसकी फ़ाइल है, ये भी डाउनलोड हो जाएगी आपके पास। तो ये हमारे पास WordPress डाउनलोड हो चुकी है। मैं ओपन फोल्डर करता हूँ। डाउनलोड होने के बाद आपको इस तरह से ये फ़ाइल नज़र आएगी। अब आपने करना क्या है, जस्ट इस फाइल को यहाँ से कॉपी कर लेना है। मैं इसको यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ और हमने अब चले जाना है Xampp के अंदर।
Xampp हमें पता है हमने जाना है सी ड्राइव के अंदर और यहाँ पे हमारे पास Xampp का ये फोल्डर है। अब इस फोल्डर के अंदर आपके पास एक फोल्डर होगा एच टी डॉक्स, आपने इसके पास चले जाना है। तो Xampp के अंदर आप जितनी वेबसाइट्स बनाते हैं वो आप बेसिकली इस एच टी डॉक्स फोल्डर के अंदर उनकी फाइल्स को रखते हैं। तो मैं अपनी इस WordPress जो मैंने वहाँ से कॉपी किया था वो मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूँगा। अब इसके बाद आपने क्या करना है, ये आपके पास जिप फाइल है तो यहाँ पर आपने जस्ट इसको एक्सट्रैक्ट करना है। आपने राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आप कर देंगे इसे एक्सट्रैक्ट हेयर। तो ये आपकी जो WordPress है यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। तो एक्सट्रैक्ट होने के बाद आपके पास यहाँ पर एक फोल्डर आ जाएगा सिंपल WordPress के नेम पे। ये वाली इसकी ये जो नीचे है ये मेरे पास ऑलरेडी जो इंस्टॉल थे ये वो है। तो हमने जो भी इंस्टॉल किया है उसका आपको ये WordPress ये फोल्डर यहाँ पर क्रिएट होकर आ जाएगा। अब आपने इसको नेम को चेंज कर लेना है उसके अकॉर्डिंग जो आप website बनाने जा रहे हैं। तो मैं इसको नेम चेंज कर सक देता हूँ, CS Concepts कर देता हूँ और क्लिक कर देता हूँ। तो ये आपके पास फोल्डर का हमने नेम जो है वो रीनेम कर लिया। अब यहाँ पर कोई भी नेम लिख सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। अब हम अपने Local Server को चलाएंगे। आप जाएंगे अपने सर्च बार के अंदर और यहाँ पे आप सर्च कर लें Xampp। इसको ओपन किया है मैंने। जब आप Xampp को ओपन करेंगे तो इस तरह से आपको विंडो नज़र आएगी। अब यहाँ पर आपके पास यहाँ पर डिफरेंट मॉड्यूल्स हैं जिनको आपने स्टार्ट करना होता है। हम यहाँ पर ये जो पहले दो मॉड्यूल्स हैं इनको आप स्टार्ट कर देंगे, यानी कि आप अपाची को स्टार्ट कर देंगे और नीचे माई एस क्यू एल को भी आप स्टार्ट कर देंगे। जब आप इसको स्टार्ट कर देंगे अब आपने चले जाना है अपने ब्राउज़र के ऊपर। यहाँ पर जब हम चेक करेंगे क्या हमारा जो Local Server है वो काम कर रहा है, उसके लिए आपने यहाँ लिखना है Local host. तो अगर आपका Xampp सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है तो आपको ये वाली जो विंडो है ये नज़र आ जाएगी। अगर ये आपको नज़र नहीं आती Local host लिखने पर तो समझ जाएँ कि यहाँ पर आपके पास कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो अगर ये आपके पास आ चुका है तो हम चेक करेंगे जो हमने वो फोल्डर WordPress का क्रिएट किया क्या वो यहाँ पर एक्सेस हो रहा है। आपने न्यू टैब पे चले जाना है और यहाँ पे लिखना है Local host बैक स्लैश और आगे आपने वो फोल्डर का नेम लिखना है। हमने नेम लिया था CS Concepts और आपने क्लिक कर देना है। तो इस तरह से अगर आपके पास ये WordPress का logo और ये लैंग्वेजेस वाला पोर्शन नज़र आता है तो इसका मतलब आपका सर्वर भी सही तरह से काम कर रहा है और जो आपने WordPress का सेटअप वहाँ से डाउनलोड किया वो भी सही तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पर आपने बेसिकली अपनी WordPress website की लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। तो इंग्लिश ही रिकमेंडेड होती है तो मैं यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ, लेकिन अगर आप चाहें उर्दू, पंजाबी कोई भी लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम इंग्लिश पे ही सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे कंटिन्यू पे। ये बेसिकली हम यहाँ पर WordPress को इंस्टॉल कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन दे रहा है कि इन पांच चीज़ों को सेटअप करोगे तो आपकी जो WordPress Installation है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो आपने लेट्स गो पे क्लिक कर देना है।
सबसे पहले वो चीज़ कह रहा है डेटाबेस नेम। मुझे डेटाबेस का नेम बताओ जो मैं इस website के लिए इस्तेमाल करूँगा। अब ये डेटाबेस क्या है? जो कंप्यूटर के स्टूडेंट्स हैं उन्हें बड़े अच्छे से मालूम होगा कि डेटाबेस क्या है, लेकिन अगर आपने डेटाबेस नहीं पढ़ी तो डेटाबेस को समझने के लिए आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं। आपको ऊपर राइट कॉर्नर पे लिंक नज़र आ रहा होगा, उस पर जाकर आप डेटाबेस के बारे में समझ सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको जस्ट हिंट दे देता हूँ कि डेटाबेस वो जगह होती है जहाँ पर आपकी website का सारा का सारा जो डाटा है वो स्टोर होता है। फ़िलहाल आपके लिए इतना जानना काफ़ी है। तो हमने सबसे पहले ये डेटाबेस का नेम क्रिएट करना है। उसके लिए आप न्यू टैब को ओपन करें और यहाँ पर आप लिखें local host P H P my admin और इस पर क्लिक कर दें। तो ये आपके पास बेसिकली सर्वर की जो डेटाबेसेज हैं यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर आपको अपनी website के लिए एक डेटाबेस क्रिएट करनी है। उसके लिए आप यहाँ पर लेफ्ट साइड पर न्यू पर जाएंगे। यहाँ पर मैं डेटाबेस का नेम दे दूँगा, हम यहाँ पर कोई भी नेम दे सकते हैं। मैं लेता हूँ website डी बी और इसको मैं यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और मैं यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये आपकी डेटाबेस क्रिएट हो गई है। इसके अलावा आपने यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपने वापस अपने WordPress के सेटअप पे चले जाना है और यहाँ पे आपने वही नेम यहाँ पर आपने लिख देना है। इसके नीचे पूछ रहा है यूज़र नेम क्या है। ये बेसिकली डेटाबेस का यूज़र नेम पूछ रहा है आपके पास। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो डेटाबेस का यूज़र नेम होता है आपके Local host पे वो होता है रूट। इसके बाद वो पूछ रहा है इसका पासवर्ड क्या है। तो पासवर्ड को आपने ब्लैंक छोड़ना है कि बाय डिफ़ॉल्ट डेटाबेस के ऊपर कोई पासवर्ड नहीं होता। और ये नीचे वाली जो सेटिंग्स है डेटाबेस होस्ट, ये भी आपने वैसे के वैसे रहने देना है और ये टेबल प्रीफिक्स भी आपने वैसे ही छोड़ देना है और जस्ट क्लिक कर देना है सबमिट पे। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आपने सब कुछ ओके कर दिया है, क्या मैं इंस्टॉलेशन को रन करूँ? आपने कर देना है रन द इंस्टॉलेशन. तो यहाँ पर आपकी जो इंस्टॉलेशन है वो रन हो चुकी है। अब ये आपसे बेसिक सी इंफॉर्मेशन पूछेगा आपकी website के रिलेटेड, वो आपने इसको दे देनी है। तब से पूछ रहा है कि आपकी साइट का टाइटल क्या होगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली ले लेता हूँ CS Concepts. अब आगे पूछ रहा है आपकी website का यूज़र नेम क्या होगा, जो यूज़र इस website को इस्तेमाल करने वाला है उसका नेम क्या होगा। मैं इस पर अपना नाम लिख देता हूँ, उसका नेम होगा तलहा। और नीचे वो पूछ रहा है कि पासवर्ड जनरेट करो ताकि सिर्फ वही शख्स इस website को एक्सेस कर सके जिसको ये पासवर्ड पता हो। तो मैं यहाँ पर एक सिंपल सा पासवर्ड इसको रिमूव करके यहाँ पर मैं एडमिन वन टू थ्री ये पासवर्ड लगा देता हूँ। यहाँ पर बता रहा है कि ये पासवर्ड वीक है, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कन्फर्म, ठीक है वीक ही रहने दो, अभी हमें स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपकी ईमेल पूछ रहा है, मैं अपनी ईमेल यहाँ पर एंटर कर दूंगा, आप अपनी ईमेल एंटर कर सकते हैं। और नीचे कह रहा है कि इंस्टॉल WordPress. तो मेरी WordPress इंस्टॉल हो चुकी है। गूगल कह रहा है कि आप इस पासवर्ड को सेव करना चाहते हैं, मैं इसे सेव कर लेता हूँ। तो यहाँ पे वो कह रहा है कि सक्सेसफुली आपकी जो WordPress है वो इंस्टॉल हो चुकी है, इसको लॉग इन करो।
मैं यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये आपके पास WordPress का लॉगिन पेज आ चुका है। यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करेंगे। ये वही यूज़र नेम और पासवर्ड होगा जो हमने WordPress की इंस्टॉलेशन के वक्त इसको दिया था। तो हमने यूज़र नेम तलहा दिया था और साथ हमने एडमिन वन टू थ्री इसका पासवर्ड रखा था। तो ये एंटर करने के बाद मैं लॉगिन पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये WordPress का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपके पास डिफरेंट टूल्स आपको नज़र आएंगे जिनका इस्तेमाल करके हम WordPress website बनाएंगे। तो अभी आपको ये बहुत ज़्यादा कम्प्लेक्स लग रहा होगा, लेकिन जब हम इसको समझ लेंगे तो बड़ी आसानी के साथ आप इन तमाम टूल्स को इस्तेमाल कर सकेंगे। तो यहाँ पर यहाँ पर टॉप के ऊपर आपको नज़र आ रहा है CS Concepts लिखा है जो हमारी website का टाइटल है, और इसके नीचे लिखा है विज़िट website, कि website को विज़िट करो। तो मैं इसे न्यू टैब के अंदर ओपन कर लूँगा। तो यहाँ पर मेरी website लोड हो जाएगी। ये बेसिकली आपके सामने वो website है जो अभी तक हमने बनाई है। यहाँ पर कुछ भी नहीं है फ़िलहाल, जस्ट एक सिंपल सा पेज है और यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। अब कहने को तो ये एक website है जिसके ऊपर हमने सिंपल सा हमारा टाइटल लिखा हुआ है और ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, लेकिन अब हम अपनी इस website को प्रॉपर एक डिज़ाइन के तौर पर तैयार करेंगे। तो चलते हैं वापस अपने डैशबोर्ड के ऊपर। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपके पास डैशबोर्ड है, इस पर अभी हम मौजूद हैं। इसके नीचे होम, यानी कि डैशबोर्ड के होम के ऊपर अभी हम मौजूद हैं, और नीचे ऑप्शन शो हो रहा है अपडेट्स का। इसमें बेसिकली आपके पास आपकी इस WordPress के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स हैं, अगर किसी कंपोनेंट की कोई अपडेट आई हुई है तो वो यहाँ पर आपको शो होगी। तो अभी ये कुछ अपडेट आई हुई है, इसको भी हम कुछ नहीं करेंगे, जस्ट हम होम पे वापस चले जाते हैं। सबसे पहले टूल जो हम डिस्कस करेंगे वो है इस अपीयरेंस menu के अंदर थीम्स वाला टूल। इस पर क्लिक करें तो यहाँ पर आपके पास डिफरेंट थीम्स आपको शो हो जाएंगे। अब थीम्स क्या होते हैं? थीम्स बेसिकली आपकी website के डिज़ाइन को कहते हैं। मिसाल के तौर पर आप एक घर बना रहे हैं, तो यहाँ पर मैं एक डिज़ाइन ओपन करता हूँ घर का। तो ये बेसिकली क्या है, ये आपको जो नज़र आ रहा है ये आपके घर का डिज़ाइन है। आप इस डिज़ाइन के मुताबिक अपना जो घर है वो तैयार करते हैं। ये डिज़ाइन आपको बताता है कि आपका जो घर है वो किस तरह से दिखाई देगा, आपने कहाँ पे रूम बनाना है, रूम की विड्थ कितनी होगी, लेंथ कितनी होगी, ये सारी चीज़ें ये डिज़ाइन आपको बता रहा है। इसी तरह से जो आपके ये थीम्स हैं ये बताते हैं कि आपकी website किस तरह की नज़र आएगी। जब आप website को बना लेंगे तो वो आपको किस तरह से नज़र आएंगी, उसके अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स होंगे, कौन कौन से सेक्शंस होंगे, ये सारी की सारी चीज़ें आपका थीम हमें बताता है।
जिस तरह एक घर के डिफरेंट डिज़ाइन हो सकते हैं, इसी तरह एक website के डिफरेंट डिज़ाइन हो सकते हैं और आपकी website में वही कंपोनेंट्स ऐड हो सकेंगे जो आपकी थीम के अंदर मौजूद हैं। तो जब आप WordPress को इंस्टॉल करते हैं तो ये तीन थीम जो हैं वो पहले से मौजूद होते हैं, लेकिन आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कोई और थीम भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। लाइक अगर आप यहाँ पर देखें ऐड न्यू का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आपके पास WordPress की लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी, जहाँ पर आपको हज़ारों थीम्स जो हैं वो मिल जाएंगे। आप इसमें से किसी भी थीम को चूज़ कर सकते हैं। अगर आप देखें हर थीम जो है वो डिफरेंट डिज़ाइन आपको प्रोवाइड कर रहा है। आप अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक कोई भी डिज़ाइन चूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने ब्लॉग website बनानी है तो मैं ये वाला थीम चूज़ कर सकता हूँ। अगर मैंने किसी कंपनी के लिए website बनानी है तो मैं ये वाला थीम चूज़ कर सकता हूँ। तो ये आपकी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा थीम चूज़ करना चाहते हैं। ये तो वो थीम्स हैं जो हमें WordPress लाइब्रेरी प्रोवाइड करती है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे थीम्स अवेलेबल हैं। आपने सिंपली गूगल पर जाना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है WordPress theme free download. और यहाँ पर आपको बहुत सारी website शो हो जाएंगी जहाँ से आप WordPress के लिए थीम्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इससे पहली वाली ये website है इसको ओपन कर लेता हूँ। तो स्क्रॉल डाउन करते हैं इसको थोड़ा, तो यहाँ पर आपको बेशुमार जो थीम्स हैं उनकी एक पूरी पूरी लिस्ट मिल जाएगी। इस तरह से ये पहला थीम ऑस्ट्रा है, इस तरह से नीचे आपके पास एक और थीम है, और इस तरह से आपके पास यहाँ पर बेशुमार थीम्स हैं। आपको जो थीम अच्छा लगे आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने सिंपली इस थीम को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। अब याद रखिए कि बहुत सारे थीम्स आपके पास पेड भी होते हैं। उन थीम्स के अंदर बेसिकली कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स होते हैं लाइक एस ई ओ के रेलेवेंट, तो हमें उन थीम्स को भी बाय करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम हमें स्टार्टिंग के लिए फ्री थीम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपने WordPress की लाइब्रेरी में से कोई थीम इंस्टॉल करना है उसके लिए सिंपली आप यहाँ पर अगर देखें कोई भी एक थीम ले लें, फॉर एग्जांपल ये वाला, सिंपली आप इस इंस्टॉल के बटन पर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने WordPress से हटकर किसी website से कोई थीम डाउनलोड किया है तो उसको यूज़ करने का क्या तरीक़ेकार है वो हम देख लेते हैं। मैंने ऑलरेडी एक थीम डाउनलोड कर रखा है, उसका जो लिंक है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। हम वो थीम इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर आपको टॉप के ऊपर नज़र आ रहा होगा अपलोड थीम का बटन, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर पूछेगा चूज़ फाइल, मैं चूज़ फाइल पे क्लिक करता हूँ। यहाँ से मैं उस थीम को चूज़ कर लूँगा। तो मैंने यहाँ पे कंप्रेस के अंदर ये एक थीम डाउनलोड ऑलरेडी कर रखा है, ये वाला, तो मैं यहाँ से जस्ट इसको चूज़ कर लूँगा और हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे इंस्टॉल नाउ के बटन पे। तो ये थीम आपका यहाँ पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा।
थीम आपका यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे आपको बटन नज़र आ रहा होगा एक्टिवेट, कि आप इसे एक्टिवेट भी करना चाहते हैं, मैं इसे एक्टिवेट भी कर दूँगा। तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है न्यू थीम एक्टिवेटेड, कि ये जो आपका नया थीम है ये एक्टिवेट हो चुका है। अब हमने ये थीम तो एक्टिवेट कर लिया, लेकिन मैं आपको इसका जो डिज़ाइन है वो दिखाना भूल गया था। तो पहले हम उसका डिज़ाइन देख लेते हैं कि ये थीम का डिज़ाइन है क्या। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी इस थीम के डिज़ाइन की विंडो ओपन की हुई है। तो ये बेसिकली हमारा वो थीम है जो हमने अभी इंस्टॉल किया है। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये बहुत ही प्यारा सा इसका डिज़ाइन है। इसके ऊपर ये डिफरेंट आपके पास पोस्ट नज़र आ रही हैं। इस तरह से ये नीचे ये बेसिकली हमने एक ब्लॉग का थीम हमने यहाँ पर इंस्टॉल किया है। तो ये डिफरेंट स्टाइल्स के अंदर आपके पास ब्लॉग्स आपको यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। तो ये बेसिकली हमारा पूरा पूरा वो थीम है जो हमने इंस्टॉल किया है। जब हमारी website बनेगी तो वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी। तो चलिए डैशबोर्ड पर जाकर इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारे पास डैशबोर्ड वापस आ गया। अब जब हमने इसको इंस्टॉल किया तो यहाँ पर ऊपर आपको एक नोटिफिकेशन शो हो रहा है, this theme requires the following plugins. ये थीम्स को ये प्लगइन्स चाहिए। अब आप पूछेंगे कि प्लगइन्स क्या होते हैं। प्लगइन बेसिकली आपके पास WordPress के अंदर एक ऐसा फीचर होता है जिससे आप अपनी website के अंदर एडिशनल फीचर्स ऐड कर सकते हैं। ऐसे फीचर जो पहले आपकी website में मौजूद नहीं है, तो प्लगइन्स के ज़रिए आप उनको ऐड ऑन कर सकते हैं अपनी website के अंदर। फॉर एग्जांपल, आप अपनी website के अंदर यूट्यूब की वीडियोज़ ऐड करना चाहते हैं और ये थीम के अंदर वो ऑप्शन मौजूद ही नहीं है, तो फिर आप क्या करेंगे, आप एक प्लगइन डाउनलोड कर लेंगे। वो प्लगइन की मदद से आप यूट्यूब की वीडियोज़ भी अपनी website के अंदर ऐड कर सकेंगे। तो इस तरह से ऐसे फीचर जो आपकी website में या आपके थीम में पहले मौजूद नहीं है, लेकिन आप उसको ऐड करना चाहते हैं, तो आप प्लगइन्स की मदद से वो काम कर सकते हैं। तो ये जो नोटिफिकेशन आपको शो हो रहा है कि ये वाले जो प्लगइन्स हैं इनको इंस्टॉल करो, ये बेसिकली इस थीम के प्लगइन्स हैं। यानी कि ये थीम उस वक्त तक प्रॉपर वर्क नहीं करेगा जब तक आप ये प्लगइन्स जो हैं वो इंस्टॉल नहीं करेंगे। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा बिगन इंस्टॉलिंग प्लगइन्स पे। तो ये वो प्लगइन्स हैं जो इस थीम के साथ होना ज़रूरी है। तो हम इन तीनों को इंस्टॉल कर लेंगे। मैं इन तमाम प्लगइन्स को यहाँ से सिलेक्ट करके नीचे बल्क एक्शन में इंस्टॉल पे क्लिक करूँगा और अप्लाई कर दूँगा। तो ये मेरे जो प्लगइन्स हैं यहाँ पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गए हैं। तो तीनों प्लगइन इंस्टॉल हो गए हैं। बैक जाते हैं यहाँ पर रिटर्न टू प्लगइन इंस्टॉलर पे। तो अब हमने इन तीनों को एक्टिवेट करना है। मैं इन तीनों को दोबारा सेलेक्ट करके अब इनको एक्टिवेट कर दूंगा और अप्लाई कर दूंगा।
तो मेरे पास वो तीनों तीनों प्लगइन्स जो हैं वो इंस्टॉल हो चुके हैं। अब हम अपनी website को एक दफ़ा देखते हैं कि थीम को चेंज करने के बाद हमारी website किस तरह से नज़र आती है। तो website में जाता हूँ मैं। पहले हमारे पास website कुछ इस तरह से नज़र आ रही थी, ये एक डिफरेंट थीम था हमारे पास। मैं अपनी इस website को अब रिफ़्रेश करूँगा। जैसे हमने रिफ़्रेश किया, देखिए आपकी इस website का सारा का सारा जो डिज़ाइन है वो चेंज हो गया है, क्योंकि हमने थीम को चेंज कर लिया है। पहले कोई और थीम था, अब हमारा जो थीम है वो कोई और है। तो इस तरह से डिफरेंट डिज़ाइंस के लिए आप डिफरेंट थीम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो थीम खुद से भी बना सकते हैं, लेकिन वो एक एडवांस स्किल है। अभी के लिए हम पहले से बने थीम्स को ही यूज़ करना सीखेंगे। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से यहाँ तक हमने इस website को तैयार किया है। तो यहाँ पर मैं आपको एक बात बताता चलूँ, आपकी website के तीन बेसिकली पोर्शन होते हैं। एक होता है हेडर, ये जो टॉप के ऊपर आपको नज़र आ रहा है। एक होता है आपका ये फुटर, ये बॉटम के ऊपर आपको नज़र आ रहा है, और ये सेंटर में आपके पास होती है आपकी website की बॉडी। तो आपकी पूरी पूरी website के अंदर आपकी जो हेडर और फुटर है ये नॉर्मली चेंज नहीं होते, हमेशा आपकी बॉडी वाला पार्ट है ये चेंज होता है। यानी कि अगर आप अपनी website पर एक पेज से दूसरे पेज पर गए हैं तो हेडर और फुटर नॉर्मली सेम रहते हैं और ये बॉडी वाला जो पार्ट है ये चेंज होता है। हेडर के ऊपर नॉर्मली आपका logo नज़र आ रहा होता है आपको, और यहाँ पर आपको मेन्यूज नज़र आ रहे होते हैं। आप किसी भी website पर चले जाएँ, आपको ये दो चीज़ें हर website के ऊपर नज़र आएंगी। एक उसका logo या उसका टाइटल होगा यहाँ पर, या उसका logo होगा, और उसके menu होंगे जिन पर क्लिक करके आप डिफरेंट पेजेस को ओपन करते हैं। हम कुछ website देख लेते हैं। Let's suppose हम जियो न्यूज़ की एक website देख लेते हैं। यहाँ पर मैं इस पर ओपन करता हूँ तो देखिए ये website एक ओपन हुई है जियो न्यूज़ की। तो यहाँ पर टॉप के ऊपर क्या है, logo है, और ये जो आपको नज़र आ रहा है ये क्या है, ये आपका menu है। इस पार्ट को आप हेडर कहते हैं। इस तरह अगर आप बॉटम के ऊपर देखें तो बॉटम के ऊपर भी आपके पास ये वाला जो पार्ट है नज़र आ रहा है, इसको आप फुटर कहते हैं। तो हर website के ऊपर हेडर और फुटर ज़रूर होते हैं, और हेडर में नॉर्मली आपका logo और menu होता है। तो इसी तरह से हम अपनी website के लिए भी हेडर को तैयार करेंगे। और जब भी आप किसी website को डेवलप करते हैं तो सबसे पहले आप उसका हेडर ही तैयार करते हैं। तो हम भी इसका हेडर तैयार करेंगे। वापस अपने डैशबोर्ड की तरफ चलते हैं। तो ये मेरे पास हमारा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। अभी हम लेफ्ट साइड के ऊपर आपके पास डिफरेंट ऑप्शन आपको नज़र आ रहे हैं, इसकी मदद से हम अपनी website को डिज़ाइन करेंगे। यहाँ आपको एक नज़र आ रहा होगा ऑप्शन सहीफ़ा। ये बेसिकली वो थीम है जो हमने इंस्टॉल किया है। इसके अंदर आपके पास ये थीम सेटिंग का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, आपने इस पर क्लिक करना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इस थीम की मुकम्मल सेटिंग्स का एक और डैशबोर्ड नज़र आ जाएगा। ये बेसिकली आपके WordPress का डैशबोर्ड था जो आपने पहले ओपन था। अब इस WordPress के डैशबोर्ड के अंदर ये आपके पास जो नज़र आ रहा है ये आपके थीम का डैशबोर्ड है, जिसकी मदद से हम अपनी पूरी पूरी website को तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमने इस अपनी website का ये जो logo है ये चेंज करना है। तो थीम सेटिंग में चलते हैं। यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा हेडर सेटिंग, हम इस पर क्लिक करेंगे और हेडर सेटिंग के अंदर यहाँ पर नज़र आ रहा होगा logo और यहाँ पे ऑप्शन है कस्टम इमेज logo या डिस्प्ले site टाइटल। क्या आप logo को डिस्प्ले करना चाहते हैं या अपने site का टाइटल? हमने logo को ही डिस्प्ले करना है। यहाँ पे नीचे आपके पास एक बटन नज़र आ रहा है अपलोड, इसकी मदद से हम अपने logo को अपलोड कर सकते हैं। मैं अपलोड पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैं सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से हम अपने कंप्यूटर में से कोई इसका एक logo, मैं ये CS Concepts का logo यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। तो यह logo अपलोड हो गया है। मैं यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लूँगा और ये मेरा logo ऐड हो चुका है और मैं इसको यहाँ पर सेव कर दूँगा। वापस जाते हैं अपनी website के ऊपर, इसको रिफ़्रेश करते हैं तो देखिए हमारी website के ऊपर हमारा जो logo है वो ऐड हो चुका है। अब हमने क्या करना है, अब हमने सेकंड पार्ट करना है, इसके menu को डिज़ाइन करना है। ये वाला जो ब्लैक बार आपको नजर आ रही है, यहाँ पर बेसिकली इस website का menu बार आनी है। उसके लिए वापस जाते हैं डैशबोर्ड पे और अगर आप यहाँ पर WordPress के डैशबोर्ड में देखें, आपके पास अपीयरेंस में जाकर आपको नज़र आएगा menu, आपने यहाँ पर चले जाना है। ये विंडो आपके पास ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप अपने menu को डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पे वो कह रहा है कि menu नेम इंटर करें। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मेन menu और नीचे बटन में क्लिक कर देता हूँ क्रिएट menu. तो ये मेरे पास मेन menu हमारा क्रिएट हो चुका है। अब हमने इसका स्ट्रक्चर डिज़ाइन करना है कि इस menu के अंदर हमें नज़र क्या क्या आएगा, कौन कौन से पेजेस या कौन कौन से ऑप्शन हमें इस menu के अंदर नज़र आएंगे। तो menu के अंदर आप पेजेस ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए पोस्ट ऐड कर सकते हैं, कस्टम लिंक्स भी ऐड कर सकते हैं और कैटेगरीज भी ऐड कर सकते हैं। अभी हमने ना पेजेस बनाए हैं, ना पोस्ट्स बनाई हैं, ना कस्टम लिंक्स हैं हमारे पास, ना कैटेगरीज हैं, अभी हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो फिर हम menu के अंदर क्या ऐड करेंगे, तो हमें सबसे पहले कुछ पेजेस बनाने पड़ेंगे। जिस तरह आपकी किसी बुक के डिफरेंट पेजेस होते हैं, इसी तरह आपकी website के भी डिफरेंट पेजेस हो सकते हैं, जहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट content शो होता है। मिसाल के तौर पर हमने ये जियो न्यूज़ की website ओपन की, तो इस website के ऊपर भी डिफरेंट पेजेस हैं। एक ये पेज है, यहाँ पे अगर मैं इस menu पे क्लिक करता हूँ तो आपके पास एक डिफरेंट ये देखिए पेज ओपन हो जाएगा। पाकिस्तान पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपके पास एक डिफरेंट पेज ओपन हो जाएगा। ये बेसिकली आपकी website के डिफरेंट पेजेस हैं, जहाँ पर आप अपनी website के डिफरेंट डिफरेंट content को शो करवाते हैं। तो हमें पेजेस को क्रिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें, आपको एक पेजेस का ऑप्शन नज़र आ रहा है। पेजेस के अंदर आपको ऐड न्यू का ऑप्शन नज़र आएगा। तो हम अपना पहला पेज यहाँ से ऐड करेंगे।
जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, कुछ इस तरह से आपको नज़र आ गया। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे, आपको यहाँ पर घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, इन तमाम चीज़ों को हम समझ लेंगे। तो यहाँ पर नज़र आ रहा है ऐड टाइटल, कि आपके पेज का टाइटल क्या होगा। सबसे पहले जो आप पेज बनाते हैं उसको हम नॉर्मली होम का नाम रखते हैं, यानी कि जो हमारा सबसे पहला पेज होगा, होम मीन्स सबसे पहला पेज जो आपकी website के सबसे स्टार्ट पे आपको शो होगा। और हम इसको कर देते हैं पब्लिश। हमने इसको पब्लिश कर दिया। अभी हम इस पेज के अंदर कुछ भी ऐड नहीं कर रहे, तो ये पेज ऐड हो गया है। अब हम एक और पेज यहाँ पर ऐड न्यू पेज, एक और पेज हम ऐड कर लेते हैं। हम तीन चार पेजेस यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम अपना सेकंड पेज ऐड कर देंगे। हम इसका फॉर एग्जांपल नेम लिख देते हैं न्यूज़, और इसको भी हम यहाँ पर पब्लिश कर देंगे। और एक और पेज ऐड करते हैं, ऐड न्यू पेज, और इसका नाम हम रखते हैं अबाउट अस, पब्लिश करते हैं इसे भी। अभी हम इस पेजेस के अंदर कोई भी डाटा ऐड नहीं कर रहे, और हम एक लास्ट पेज ऐड यहाँ पर कर लेते हैं कॉन्टैक्ट अस का। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कॉन्टैक्ट अस, और हम इसको भी पब्लिश कर लेते हैं। तो अब हम अपने डैशबोर्ड पे वापस जाते हैं। उसके लिए मैं इस पर क्लिक करूँगा, ये WordPress के आइकन के ऊपर। तो ये मेरा डैशबोर्ड ओपन हो गया है और यहाँ पर हमारे पास वो सारे के सारे पेजेस आ चुके हैं जो हमने बनाए हैं। हमने होम पेज बनाया, हमने न्यूज़ बनाया, कॉन्टैक्ट और अबाउट अस, और ये दो पेजेस ऑलरेडी हमारे पास डेटाबेस के अंदर मौजूद होते हैं। अब हम वापस अपने मेन्यूज़ वाले पोर्शन पे चले जाएंगे, यहाँ पे अपीयरेंस के अंदर मेन्यूज़ के अंदर, और अपना जो menu है वो सेट कर लेंगे। हमने ये मेन menu बनाया था, अब हमने इस मेन menu के अंदर डिफरेंट ऑप्शन ऐड करने हैं, और यहाँ से हमने जो पेजेस हमने बनाए हैं वो हम सारे के सारे यहाँ पर ऐड कर देंगे। होम कर देंगे, न्यूज़, अबाउट अस और कॉन्टैक्ट अस, और इसे कर देंगे ऐड टू menu. और ये सारे के सारे देखें यहाँ पर आपके menu के अंदर आ चुके हैं। इसको आप अरेंज कर सकते हैं इस तरह से ड्रैग और ड्रॉप करके अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। मैं कहता हूँ पहले होम आए, फिर न्यूज़ आए, इसके बाद मेरे पास अबाउट अस का ऑप्शन नज़र आए, फिर कॉन्टैक्ट अस का, इस तरह से ये शो हो। और इसके साथ ही अगर आप नीचे देखें, यहाँ पर menu सेटिंग के अंदर वो कह रहा है कि डिस्प्ले लोकेशन, आप इस menu को कहाँ पे डिस्प्ले करना चाहते हैं। याद रखें आपकी website का जो मेन menu होता है उसकी हमेशा लोकेशन प्राइमरी नेविगेशन होती है। कि प्राइमरी नेविगेशन का मतलब है आपका जो मेन menu वाला हिस्सा है जो आपके हेडर के अंदर होता है, तो आपने इसको चेक कर, कर देना है। और हम यहाँ पे कर देंगे सेव menu, और फिर हम website पर जाएंगे और इसको रिफ़्रेश करते हैं। देखिए आपने आपका ये जो menu है ये क्रिएट हो चुका है, home, news, about us, contact us. ये हमने जो menu भी बनाया था वो आपका यहाँ पर आ चुका है।
तो अगर आप इस टॉप पे देखें, टॉप पे भी आपके पास ये कुछ menu नज़र आ रहे हैं, अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस, ये भी वही पेजेस हैं जो हमारे ऑलरेडी क्रिएट हो चुके हैं। ये बेसिकली इस थीम ने ऑटोमेटिकली यहाँ पर ऐड किए हैं, इसकी अभी हमने कोई सेटिंग नहीं की। आप इसको थीम सेटिंग में जाकर इस जगह को चेंज भी कर सकते हैं। अब इस menu को हम थोड़ा बेहतर भी कर सकते हैं, वो इस तरह के हम इसके साथ आइकन्स भी ऐड कर सकते हैं। लाइक अगर ये होम है तो इसके साथ एक आइकन नज़र आए, वो मैं किस तरह करूँगा, मैं दोबारा menu वाले ऑप्शन पे जाता हूँ और यहाँ पे अगर ये इस पर क्लिक करूँ एरो के ऊपर तो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा menu आइकन। तो यहाँ से आप इसका menu भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आप कोई भी देखें menu ऐड कर सकते हैं। यहाँ से मैंने होम के लिए ऐड करना है, मैं यहाँ लिखता हूँ होम। तो नॉर्मली हम होम के लिए ये वाला आइकन इस्तेमाल करते हैं। फिर हम न्यूज़ पे जाते हैं, इसका menu सेट करते हैं, इसका भी हम न्यूज़ यहाँ लिखते हैं कुछ, तो ये वाला हम आइकन इस पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको क्लोज़ करते हैं। यहाँ आप इसका menu सेलेक्ट करते हैं, मैं यहाँ से लिख देता हूँ अबाउट, यहाँ कोई भी हम यहाँ से ये हम सेलेक्ट कर लेते हैं, लेट्स गो. और यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस में जाते हैं, यहाँ menu पे क्लिक करते हैं, यहाँ हम कोई फ़ोन का ये वाला हम सेलेक्ट कर लेते हैं आइकन। तो इसको हम दोबारा सेव कर देते हैं और दोबारा website पर जाके इसको रिफ़्रेश करते हैं। तो देखिए हमारे menu के साथ जो ये आपके आइकन्स हैं ये भी ऐड हो चुके हैं। इसके अलावा भी आप बहुत सारी सेटिंग्स अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं, यानी कि अगर आप इसके टेक्स्ट को बड़ा करना चाहते हैं, यानी कि फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा करना चाहते हैं, इस टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल हम इसे इस तरह से रहने देते हैं। अब देखिए हमारा logo सेट हो चुका है, हमारा menu सेट हो चुका है, यानी हमारा हेडर ऑलमोस्ट कंप्लीट है। अब यहाँ पर ये टॉप वाली बार है, यहाँ पर मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर कोई भी menu शो हो, तो हम इसको ख़त्म कर लेते हैं। उसके लिए हम जाएंगे अपने डैशबोर्ड पर और यहाँ पे अपने ये जो थीम सेटिंग्स में चले जाएंगे। यहाँ पे हम हेडर सेटिंग्स के अंदर जाएंगे और इसको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं। यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है टॉप menu, ये इनेबल है। आप इसको डिसेबल कर देंगे, यानी कि आपका जो टॉप menu है यहाँ से ख़त्म हो जाएगा और मैं इसको नीचे जाकर सेव चेंजेस कर दूँगा। दोबारा जाते हैं website पे, इसको रिफ़्रेश करते हैं। यहाँ पर देखें आपका जो टॉप वो वाली बार थी वो आपकी ख़त्म हो चुकी है। तो अगर आप वापस उस टॉप बार को शो करना चाहते हैं तो अगेन हम थीम सेटिंग्स में गए, यहाँ पर टॉप बैरिंग को इनेबल किया। अगर आप डेट भी शो करना चाहते हैं उसके साथ, तो मैंने टू डेज़ डेट ये वाला ऑप्शन भी क्लिक कर दिया और हम इसको कर देते हैं सेव चेंजेस। वापस जाते हैं, यहाँ आप इसको रिफ्रेश कर देते हैं। देखिए आपको डेट भी शो हो रही है, मेन्यूज़ भी शो हो रहे हैं और साथ ये सर्च बार भी आपको यहाँ पर शो हो रही है। तो ये मेन्यूज़ आप चेंज भी कर सकते हैं। अभी क्योंकि मेरे पास एक ही हमने menu बनाया है, ज़्यादा पेजेस हमने नहीं बनाए, तो हम फॉर द टाइम यही menu यहाँ पर रहने देते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं आपकी website की बॉडी की। तो इस website की बॉडी के अंदर यहाँ पर आपको डिफरेंट पोस्ट शो होंगी।
अब आप पूछेंगे कि पोस्ट क्या होती हैं। पोस्ट बेसिकली वो कंटेंट होता है जो आप डेली बेसिस के ऊपर अपनी website के अंदर ऐड करते हैं। लाइक अगर आप ब्लॉग्स की website बना रहे हैं तो आपकी जो ब्लॉग होगा वो आपकी पोस्ट कहलाएगी। मिसाल के तौर पर हम यहाँ पर एक नई पोस्ट ऐड करते हैं। मैं वापस अपने डैशबोर्ड में जाऊँगा और इस डैशबोर्ड के नीचे ही आपको ये ऑप्शन नज़र आ रहा होगा पोस्ट का। पोस्ट के अंदर ऑल पोस्ट हैं, ऐड न्यू पोस्ट है, कैटेगरी हैं, टैग्स हैं। तो हमने ऐड न्यू करना है, हम ऐड न्यू पोस्ट पे करते हैं। यहाँ पर बेसिकली मैं अपनी नई पोस्ट है, नया आर्टिकल है, वो यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं बताना चाहता हूँ कि website जो है WordPress पे किस तरह से बनाई जाती है। तो यहाँ मैं लिखूँगा how to develop a WordPress website, और इसके नीचे यहाँ पर बेसिकली ये मेरी पोस्ट का टाइटल होगा और इसके नीचे यहाँ पर मैं अपनी इस पोस्ट की डिस्क्रिप्शन लिखूँगा। यहाँ पर जो भी मेरा content होगा, टेक्स्ट होगा, इमेजेस होगी, वो मैं यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ आपको डमी डाटा ऐड कर देता हूँ। मैं इस website पर जाता हूँ और यहाँ से ये कुछ डाटा यहाँ से कॉपी करके अपने यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। तो ये देखें मेरा यहाँ टेक्स्ट ऐड हो गया। मैं कोई इमेज ऐड करना चाहता हूँ let's suppose, तो मैं क्या करूँगा, आपने ये देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे प्लस पे और यहाँ पे आप जो भी content ऐड करना चाहें, इमेज ऐड करना चाहते हैं, मैं इमेज पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ वो कहेगा अपलोड, मैं अपलोड पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से let's suppose मैं ये वाली जो इमेज है वो यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। तो ये मेरी इमेज ऐड हो गई है। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसको पब्लिश कर देता हूँ। पब्लिश करने के बाद मैं जब website पर जाऊँगा, इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो यहाँ पर आप देखें आपको पोस्ट शो हो गई है। How to develop a WordPress website, four seconds ago ये पोस्ट ऐड हो गई है। तो ये बेसिकली आपकी जो पोस्ट है वो आपके पेज के ऊपर नज़र आ रही है। अगर आप इस पोस्ट को पूरा देखना चाहते हैं तो आप रीड मोर पर क्लिक करें तो यहाँ पर आपकी जो पोस्ट थी वो ऐड हो चुकी है। तो अगर आप ब्लॉग्स की website बना रहे हैं तो ये बेसिकली वो ब्लॉग होगा जो आप डेली बेसिस के ऊपर ऐड करते रहेंगे। आप वहाँ से ऐड करेंगे अपने इस डैशबोर्ड से और वो आपको आपकी website पर शो हो जाएगा। अगर आप न्यूज़ की website बना रहे हैं तो आप डेली बेसिस पर जो न्यूज़ ऐड करेंगे वो आप ये पोस्ट वाले सेक्शन में ऐड करेंगे। तो ये बेसिकली आपकी वो पोस्ट वाला पेज है और इससे पहले जो हम देख रहे थे वो आपका होम पेज था, जहाँ पर आपको जो लेटेस्ट पोस्ट हैं उनकी एक लिस्ट नज़र आएगी। हम इसको थोड़ा और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। यहाँ पर हमें इसकी इमेज नज़र नहीं आ रही। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर इस पोस्ट की इमेज भी नज़र आए, उसके लिए आप उस पोस्ट पे वापस जा जाएंगे। मैं यहाँ से कट करके यहाँ पर इसकी सेटिंग्स में जाता हूँ। यहाँ पर ये पोस्ट आपको नज़र आ रहा होगा, इस पर जाएंगे हम, थोड़ा इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा फीचर्ड इमेज। तो आपने यहाँ पे करना है सेट फीचर्ड इमेज पे क्लिक। ये आपको आपकी लाइब्रेरी में ले जाएगा और यहाँ से आपने वो इमेज सेलेक्ट कर देनी है और इसको कर देना है सेट फीचर्ड इमेज।
ये करने के बाद आपने इसको कर देना है अपडेट। अब वापस जाएंगे website पर और इसको रिफ्रेश करेंगे और ये देखें अब आपकी इस पोस्ट के साथ आपको ये इमेज भी नज़र आ रही है। तो इस तरह से आपने जो डेली बेसिस पे ब्लॉग्स ऐड करने हैं, न्यूज़ ऐड करनी है, वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ये मेरी एक पोस्ट थी, अगर आप नई पोस्ट ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप वापस डैशबोर्ड पर जाएं। यहाँ पर आपको सारी की सारी पोस्ट नज़र आ जाएंगी जो आपकी website पर मौजूद हैं। अभी दो मौजूद हैं हमारी website पर पोस्ट, एक ये हेलो वर्ल्ड वाली है और ये how to develop wordpress website जो भी हमने बनाई। यहाँ पर आप दोबारा क्लिक करें ऐड न्यू पोस्ट, तो यहाँ पर आप अपनी नई पोस्ट ऐड कर सकते हैं। लाइक मैं एक न्यूज़ की यहाँ से कोई पोस्ट कॉपी कर लेता हूँ, मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको ऐड कर देता हूँ और इसका भी मैंने content ऐड करना है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और मैं यहाँ से ये जो टेक्स्ट है इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। मैंने इमेज भी ऐड करनी है तो मैं इस इमेज को पहले सेव कर लेता हूँ अपने कंप्यूटर के अंदर, ठीक है। तो और मैं वापस अपनी पोस्ट पर जाकर पोस्ट के सेक्शन में सेट फीचर इमेज पे क्लिक करूँगा, वही, और अपलोड फाइल्स, यहाँ से मैं सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं अपनी इमेज को अपलोड करके सेट फीचर इमेज कर दूँगा और वापस इसे पब्लिश कर दूँगा। वापस अपनी website पर जाते हैं, इसको रिफ़्रेश करते हैं तो आप देखेंगे कि कितनी जल्दी से मैंने एक नई पोस्ट ऐड कर दी। इस तरह से आप अपनी पोस्ट या आप अपने ब्लॉग्स जो हैं वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इस तरह से आप जितनी चाहें यहाँ पर पोस्ट ऐड करते जाएंगे, यानी कि आप डेली बेसिस पे अपना जो content ऐड कर रहे हैं वो आपका पोस्ट वाले सेक्शन में आएगा। ये थोड़ा सिंपल पोस्ट। अब इसके अंदर एक और चीज़ है समझने वाली कि आप वापस अपने डैशबोर्ड पर जाएंगे यहाँ पर क्लिक करके। अगर आप इस पोस्ट में देखें, ये तो ऑल पोस्ट हो गया, यानी कि सारी की सारी जो पोस्ट हैं वो कौन सी हैं। ऐड न्यू अगर आपने करनी है, ये वाला पोर्शन हो गया। ये कैटेगरीज क्या है, कैटेगरीज पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर आप अपनी पोस्ट की कैटेगरीज भी सेट कर सकते हैं। लाइक अगर आप जियो न्यूज़ की website पर जाएँ तो यहाँ पर आपको ये जो नज़र आ रहा है ये डिफरेंट कैटेगरीज हैं कि पाकिस्तान वाले ऑप्शन में क्या होगा, पाकिस्तान के रेलेवेंट जो पोस्ट हैं वो शो होंगी। अगर स्पोर्ट्स में क्या होगा, इसमें सिर्फ स्पोर्ट्स की न्यूज़ शो होंगी, शोबिज़ में इंटरटेनमेंट के रेलेवेंट होंगी। इस तरह से आप कैटेगरीज भी बना सकते हैं। लाइक मैं भी यहाँ पर कैटेगरी बना देता हूँ, एक कैटेगरी मैं बना देता हूँ पॉलिटिक्स की, ठीक है। और इसका ये स्लग मीन्स होता है यूआरएल, किस कैटेगरी का यूआरएल क्या होगा जो आपको यहाँ पर ऊपर बाहर में शो होगा। मैं इसको कर देता हूँ पॉलिटिक्स और इसको मैं ऐड न्यू कैटेगरी कर देता हूँ। पॉलिटिक्स वाली ये कैटेगरी आपकी ऐड होगी। इसके अलावा मैं कर देता हूँ यहाँ पर स्पोर्ट्स, मैं इसको यहाँ से कॉपी करके स्लग भी मैं स्पोर्ट्स सेट कर देता हूँ और मैं ऐड न्यू कैटेगरी कर देता हूँ। एक और मैं कैटेगरी ऐड कर देता हूँ, लेट्स सपोज फैशन, स्लग के अंदर मैं फैशन लिख देता हूँ और ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक कर देता हूँ। तो मैंने ये तीन कैटेगरीज ऐड करनी है। अब इन तीनों कैटेगरीज में अभी ये देखें काउंट, काउंट का मतलब है कि इन कैटेगरीज में कितनी पोस्ट हैं। अभी कोई भी पोस्ट नहीं है। अभी हमारे website पर तीन पोस्ट हैं और वो तीनों पोस्ट अनकैटेगराइज हैं, यानी इनको कोई कैटेगरी हमने असाइन नहीं की। तो मैं उन पोस्ट की जाकर कैटेगरी चेंज भी कर सकता हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पर एक और ऐड कैटेगरी ऐड कर देता हूँ, लेट्स सपोज एजुकेशन, नेम भी और स्लग भी, और मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब जाते हैं अपनी ऑल पोस्ट पे और उन पोस्ट की जो कैटेगरी है वो चेंज करते हैं। तो पोस्ट की कैटेगरी सबसे पहले मैं इसकी कैटेगरी चेंज करता हूँ, क्विक एडिट। मैं यहाँ पे क्विक एडिट एडिट भी कर सकता हूँ, क्विक एडिट भी कर सकता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखें कैटेगरीज का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है। अभी ये अनकैटेगराइज है, तो मैं इसको अनचेक करके मैं एजुकेशन पे सेलेक्ट करके मैं इसे अपडेट कर देता हूँ। ये हमारे पास पॉलिटिक्स की थी, इसे क्विक एड करता हूँ, अनकैटेगराइज को अनचेक करता हूँ, इसे पॉलिटिक्स कर देता हूँ और अपडेट कर देता हूँ और अपनी website पर जाके इसे रिफ्रेश करता हूँ। अगर आप यहाँ पर देखें तो इस पोस्ट पे आपको छोटा सा नज़र आ रहा है पॉलिटिक्स, यानी कि ये जो पोस्ट है ये इस कैटेगरी में से है। इसको देखें तो ये जो पोस्ट है ये एजुकेशन कैटेगरी की है और इस पोस्ट को भी हमने कोई कैटेगरी असाइन नहीं की। तो ये बेसिकली हम इस कैटेगरी फीचर की मदद से ये काम कर सकते हैं कि हम अपनी हर पोस्ट को डिफरेंट कैटेगरी असाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है टैग्स। नेक्स्ट हमारे पास है टैग्स। ये क्या होते हैं? टैग्स हमारे पास बेसिकली वो वर्ड्स होते हैं, वो कीवर्ड्स होते हैं जो डिफरेंट पोस्ट के अंदर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर एक टैग ले देता हूँ इमरान खान। मैं इसको यहाँ से कॉपी करके इसको स्लग भी इमरान खान लिख देता हूँ और ऐड न्यू टैग कर देता हूँ। अब इस टैग का मतलब क्या है? इस टैग के अंदर वो तमाम के तमाम पोस्ट आ जाएंगी जिसके अंदर इमरान खान का वर्ड इस्तेमाल हुआ है। यानी कि जब मैं कोई सर्च करूँगा तो जब मैं सर्च के अंदर इमरान खान लिखूँगा तो जिस जिस पोस्ट के अंदर मैंने इमरान खान का टैग ऐड किया होगा वो पोस्ट आपको शो हो जाएंगी। तो ये बेसिकली आपका पोस्ट वाला सेक्शन था जो आप अपनी website के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद आपको कस्टम स्लाइडर्स का ऑप्शन नज़र आ रहा है। ये बेसिकली आपके WordPress का हिस्सा नहीं है, ये बेसिकली आपकी थीम का हिस्सा है। इसको हम बाद में देखते हैं। पहले हम डिस्कस कर लेते हैं मीडिया के बारे में। मीडिया बेसिकली आपके पास ऑप्शन होता है जहाँ पर आपकी तमाम के तमाम जो इमेजेस या वीडियोस जो आपने अपनी website पर अपलोड की हैं वो आपको नज़र आती हैं। अभी तक हमने ये तीन इमेजेस यहाँ पर अपलोड की हैं तो आपको ये तीनों यहाँ पर नज़र आ रही हैं। अगर आप कोई नई इमेज ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको ऐड कर सकते हैं।
इसके बाद हमारे पास पेजेस है, पेजेस वाला हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद हमारे पास है कमेंट्स। कमेंट्स में बेसिकली क्या है कि आपकी website पर जो भी कमेंट्स आएंगे वो आपको यहाँ पर शो होंगे। अभी मेरी website पर सिर्फ एक ही कमेंट है जो बाय डिफ़ॉल्ट उन्होंने एंटर किया हुआ है WordPress ने, वो आपको ये शो हो रहा है। आप यहाँ से इस कमेंट को डिलीट कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं, अप्रूव कर सकते हैं, अनअप्रूव कर सकते हैं। यानी कि आप कमेंट्स के बारे में तमाम के तमाम जो हैंडलिंग है वो आप यहाँ से करेंगे। इसके बाद अपीयरेंस है। अपीयरेंस के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, थीम क्या है। नेक्स्ट हमारे पास अपीयरेंस है। अपीयरेंस के अंदर थीम्स के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और थीम के नीचे हमारे पास ऑप्शन है कस्टमाइज़, इसको देखते हैं। कस्टमाइज़ में मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखें ये आपकी कस्टमाइजेशन विंडो ओपन हो चुकी है। यहाँ से बेसिकली आप अपने थीम के अंदर चेंजेस कर सकते हैं। किस तरह से, लाइक अगर मैं साइट आइडेंटिटी के बारे में देखूँ, यहाँ पर देखें साइट टाइटल, क्या आप अपनी साइट का टाइटल यहाँ से चेंज कर सकते हैं, यहाँ टैगलाइन ऐड कर सकते हैं, आइकन ऐड कर सकते हैं। नीचे देखें मेन्यूज़, अगर आप चाहें तो यहाँ से भी मेन्यूज़ को नया क्रिएट कर सकते हैं, मेन्यूज़ के रिलेटेड चेंजेस कर सकते हैं। विजेट्स, विजेट्स क्या होते हैं? विजेट्स बेसिकली आपके थीम के डिफरेंट एरियाज़ को कहते हैं, जहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कंटेंट को चेंज कर सकते हैं। लाइक मैं ये प्राइमरी विजेट एरिया पे क्लिक करता हूँ तो ये वाला जो एरिया है, तो ये वाला एरिया है जो आपकी राइट साइड पे आपको ये वर्टिकल बार आपको नज़र आ रही है। ये सर्च है, रिसेंट पोस्ट है, रिसेंट कमेंट्स हैं। तो अगर आप जैसे देखें तो ये वही चीज़ें हैं। यानी कि अगर आपने यहाँ पर इस एरिया में कोई चेंजेस करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि ये सर्च बार यहाँ से ख़त्म हो जाए। मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट करके रिमूव सर्च कर देता हूँ। यहाँ पर देखें तो हमारे पास वो सर्च बार रिमूव हो चुकी है। अगर मैं यहाँ कुछ ऐड करना चाहता हूँ, मैं यहाँ प्लस पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपके पास डिफरेंट ऑप्शन नज़र आ जाएंगे कि आप यहाँ पर क्या शो करना चाहते हैं। मैं यहाँ पे कैलेंडर शो करना चाहता हूँ लेट्स सपोज, तो ये मैंने यहाँ पे सर्च किया, ये कैलेंडर आया, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर देखिए ये आपका कैलेंडर ऐड हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि ऊपर यहाँ पर शो हो कैलेंडर, सेलेक्ट करके मैं यहाँ से इसको इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ, तो ये आपका जो कैलेंडर है ये ऊपर आ चुका है। इस तरह आप यहाँ पर अपने राइट साइड पे जो जो चीज़ें ऐड करना चाहते हैं वो आप इस विजेट के अंदर कर सकते हैं। ये बेसिकली थीम आपको प्रोवाइड करता है, जहाँ जहाँ थीम आपको अलाउ करेगा वहाँ वहाँ आप अपनी सेक्शंस को एडिट कर सकते हैं। मैं बैक जाता हूँ। ये प्राइमरी विजेट एरिया ये वाला था। अगर आप देखें first footer widget area, second footer, third footer. Footer मैं आपको बता चुका हूँ कि जो बॉटम वाला हिस्सा होता है इसको आप फुटर कहते हैं। तो इसको उसने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फर्स्ट के अंदर उसने ये दो चीज़ें ऐड की हुई हैं, सेकंड हमारा फ्री पड़ा है, थर्ड यहाँ पर होगा, ये भी फ्री है।
तो मैं सेकंड में जाता हूँ, तो सेकंड में देखें यहाँ पे कुछ भी नहीं है। मैं सेकंड भी यहाँ पे क्लिक करके यहाँ भी मैं लेट्स सपोज कैलेंडर ऐड कर देता हूँ। तो ये देखें ये वाला आपका एरिया ये सेंटर में है, ये सेकंड वाला था। बैक पे जाते हैं, थर्ड पे एंटर करते हैं, यानी कि ये वाला जो होगा। थर्ड पे मैं यहाँ पर यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर लेट्स सपोज मैं कोई इमेज ऐड करना चाहता हूँ, मैं इमेज पे क्लिक करता हूँ। लाइब्रेरी में से हम ये वाली जो इमेज है ये यहाँ पर ऐड कर देते हैं। तो ये आपका जो थर्ड था विजेट वो भी फिल हो चुका है। यानी कि जो जो सेक्शन, जो जो विजेट्स हमें हमारा थीम प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पर, हम वहाँ पर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चेंजेस कर सकते हैं। बैक जाते हैं। इसके बाद हमारे पास वो एक और चीज़ हमें प्रोवाइड कर रहा है, होम पेज सेटिंग। ये होम पेज की सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। अब ये देखिए होम पेज अभी जो आपके पास शो हो रहा है ये अब बेसिकली आपका डिफ़ॉल्ट होम पेज है, जहाँ पर ये देखें वो कह रहा है योर लेटेस्ट पोस्ट। यहाँ पर सिर्फ आपकी जो लेटेस्ट पोस्ट है वो शो हो रही है। लेकिन अगर आप चाहें आप अपना कस्टमाइज होम पेज भी बना सकते हैं। इस तरह से मैंने आपको इस थीम का प्रीव्यू दिखाया था कुछ यहाँ पर ये वाला, ये बेसिकली कस्टमाइज होम पेज है। ये सारा का सारा होम पेज खुद से डिज़ाइन किया हुआ है, ये लेटेस्ट पोस्ट वाला नहीं है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर स्टैटिक पेज सेलेक्ट करना होगा। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से वो पूछेगा कि आप कौन सा होम पेज सेलेक्ट करना चाहते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारे पास यहाँ पर पांच पेजेस हमारी website पर मौजूद हैं। चार हमने बनाए थे और एक पहले से ये सैम्पल पेज मौजूद था। तो हमने यहाँ पर एक पेज बनाया था होम। तो मैं इसको शो करना चाहता हूँ तो मैं इसको सेलेक्ट कर दूँगा। जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया है कि पहली वाली जो सारी की सारी चीज़ें थी यहाँ से ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि ये इस पेज को अभी तो हमने डिज़ाइन ही नहीं किया। आपको याद होगा कि मैंने होम पेज के अंदर सिर्फ टाइटल लिखा था, इसके अलावा हमने उसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं किया था। तो अब हम अपना होम पेज डिज़ाइन करेंगे किसके अकॉर्डिंग, इस डिज़ाइन के अकॉर्डिंग जो हमने इस website का देखा है। तो इसके लिए हम अपनी website पर जाते हैं और यहाँ पर जाके अब हम अपने इस होम पेज को एडिट करेंगे। उसके लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन नज़र आ रहा होगा एडिट पेज, मैं इसको ओपन करूँगा तो ये आपको होम पेज ओपन हो जाएगा जो हमने बनाया था। अब हम इसको अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक कस्टमाइज़ करेंगे। तो अगर आप देखें हमारे डिज़ाइन के अंदर सबसे पहले हमने कुछ इस तरह से ऐड करना है। तो क्योंकि हमने इस तरह से इसको डिज़ाइन करना है तो हमें कुछ पोस्ट यहाँ पर ऐड करनी पड़ेंगी अपनी वेबसाइट्स के ऊपर। ये सारी की सारी पोस्ट हैं, बगैर पोस्ट के हम इस तरह से ये डिज़ाइनिंग हमें नज़र नहीं आ सकती। तो इस मकसद के लिए मैंने अपनी इस website के ऊपर कुछ पोस्ट ऐड कर ली हैं। हम जाते हैं डैशबोर्ड के ऊपर यहाँ से और यहाँ पर हम पोस्ट आल पोस्ट को देख लेते हैं। ये मैंने वीडियो को पॉज करके यहाँ पर कुछ पोस्ट ऐड कर ली हैं ताकि हम अपनी website को अच्छे से डिज़ाइन कर सकें।
आप भी कोई रैंडम पोस्ट यहाँ पर ऐड कर लेंगे, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि पोस्ट किस तरह से ऐड करते हैं। तो पेज को डिज़ाइन करते हैं यहाँ पर आकर। अब होम पेज को डिज़ाइन करने के लिए यहाँ पर आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस आपको मिलेंगे, ये सारे के सारे। सबसे पहले हमने ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है, grid feature post. Grid feature post ये वही पोस्ट हैं जो आपको इस डिज़ाइन के अंदर ये नज़र आ रही हैं। सो, हम क्या करेंगे, ग्रिड फीचर पोस्ट को सबसे पहले इनेबल कर लेंगे। इनेबल करने के बाद नीचे उसने लिखा है कितनी आप पोस्ट को शो करना चाहते हैं, पाँच। ठीक है, मैं पाँच को ही करना चाहता हूँ। और आगे वो कह रहा है कि आप कौन कौन सी कैटेगरी से इन पोस्ट को शो करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ एजुकेशन से, साथ फैशन से और पॉलिटिक्स से और स्पोर्ट्स से। मैं ये सारी कैटेगरीज को चूज़ कर लेता हूँ और उसके बाद मैं इसे अपडेट कर दूँगा। अपडेट करने के बाद मैं website पर जाता हूँ अपनी और इसे रिफ़्रेश करता हूँ। जैसे ही मैंने रिफ़्रेश किया, आपको यहाँ पर नज़र आ गया है ये सेम उसी तरीके से हमारे पास पोस्ट ग्रिड की फॉर्म में आ चुकी हैं, जिस तरह हमारे डिज़ाइन के अंदर थी। ये पोस्ट बेसिकली मैंने खुद से मैनुअली ऐड की हैं उसी मेथड से जो मैंने आपको बताया था। तो ये हमारा ऐड हो चुका है। ये हमारे पास साइड बार है। अब हमने यहाँ पर अपना content ऐड करना है। यहाँ पर अगर आप देखें हमारे डिज़ाइन के अंदर, तो यहाँ पर देखें ये क्या है, उसने हर कैटेगरी को इस तरह से लिस्ट डाउन किया है। ये हमारे पास वर्ल्ड के बारे में उन्होंने ब्लॉग्स ऐड किए हैं, ये दूसरी कैटेगरी के उसने ऐड किए हैं। इस तरह से हम भी ऐड कर सकते हैं। किस तरह से करेंगे, वापस चलते हैं अपने पेज के एडिटर पर। आपने ऊपर टॉप पे आना है, तो यहाँ पर आपको ये पेज बिल्डर के अंदर ये डिफरेंट ऑप्शन आपको नज़र आएंगे। इसकी मदद से हम अपने पेज को डिज़ाइन करेंगे। ये साथ आपको डिफरेंट डिज़ाइन नज़र आ रहे हैं, तो आपको जो डिज़ाइन अच्छा लगे वो आप चूज़ कर लें। मैं सबसे पहले एक ही ऐड करता हूँ। जैसे मैंने ऐड किया, यहाँ पर आपके पास ये ब्लॉक नज़र आ गया। वो कह रहा है कि आप इस ब्लॉक के अंदर कौन सी कैटेगरी के पोस्ट शो करना चाहते हैं। मैं कहता हूँ मुझे यहाँ पर सबसे पहले फैशन की पोस्ट शो करवाओ, लेटेस्ट पोस्ट हों और उनकी तादाद पाँच हों, और मैं इसे अपडेट कर देता हूँ। दोबारा website पर जाते हैं, इसे रिफ़्रेश करते हैं। तो जैसे मैंने रिफ़्रेश किया, आपके पास ये देखें ये फैशन का ही हमने ऐड किया था, ये फैशन वाला सेक्शन ऐड हो गया। इस तरह से आप जितनी चाहें यहाँ पर सेक्शंस यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मेरा एक फैशन वाला ऐड हो गया। मैं इसी तरह से हमने तीन कैटेगरीज के अंदर पोस्ट ऐड की हैं, मैं तीनों कैटेगरीज को यहाँ पर लिस्ट डाउन कर देता हूँ। हम दोबारा एडिट पेज पे जाते हैं, यहाँ से इसे मैं क्लोज़ कर देता हूँ और एक नया ब्लॉक यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। इस दफ़ा मैं डिफरेंट डिज़ाइन को चूज़ करूँगा, लाइक मैं इस दफ़ा ये वाला चूज़ कर लेता हूँ। इसको देखते हैं, यहाँ पे वो कह रहा है कि कैटेगरी सेलेक्ट करो। इसके पिछले वाले में हमने फैशन किया था, यहाँ पर हम कर देते हैं पॉलिटिक्स और इसे अपडेट कर देते हैं। दोबारा website पर जाते हैं, इसे रिफ़्रेश करते हैं, देखेंगे ये फैशन ये था और इसके नीचे हमने पॉलिटिक्स ऐड किया, तो ये भी ऐड हो चुका है।
अगेन हम एडिट पेज पे आते हैं और इसको क्लोज़ करने के बाद एक और हम यहाँ पर सेक्शन ब्लॉक ऐड कर देते हैं। इस दफ़ा हम डिज़ाइन और कर देते हैं इसमें, लाइक इस दफ़ा हम ये वाला चूज़ कर लेते हैं, रिसेंट पोस्ट, ठीक है। इसके अंदर भी हमारे पास वो क्या पूछ रहा है, इसके अंदर पूछ रहा है कि आप कौन सी कैटेगरीज में इसमें ऐड करना चाहते हैं। फैशन हमने कर लिया है, पॉलिटिक्स कर लिया है, इस दफ़ा हम स्पोर्ट्स को कर देंगे और इसकी तादाद होगी तीन और इसे अपडेट कर देंगे और वापस अपने पेज पर जाकर इसको रिफ़्रेश कर देंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखें पॉलिटिक्स के नीचे यहाँ पर ये रिसेंट पोस्ट जो हैं ये भी नज़र आ चुकी हैं आपको। तो इस तरह से आप जितने चाहें यहाँ पर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ब्लॉग्स ऐड कर सकते हैं। और आप देखें हमारे पास एक बहुत ही ज़बरदस्त सा होम पेज यहाँ पर तैयार हो चुका है। इसके अलावा ये साइड बार मैं आपको बता चुका हूँ कि किस तरह से आप इस साइड बार को चेंज कर सकते हैं। लाइक हमने जो डिज़ाइन देखा था उसमें साइड बार के अंदर क्या है, यहाँ पर ये सोशल मीडिया के आइकन नज़र आ रहे हैं आपको। तो ये भी हम करते हैं, कस्टमाइज़ पे जाते हैं, ये थोड़ा स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं और हम चले जाते हैं अपने विजेट्स के अंदर। विजेट्स के अंदर ये प्राइमरी विजेट एरिया था हमारे पास और यहाँ से हम फ़िलहाल इन तमाम तमाम जो साइड बार्स के अंदर पहले से हैं उनको हम डिलीट कर देते हैं। हेडिंग कर देता हूँ मैं, इससे भी रिमूव कर देता हूँ। ये हमने कैलेंडर ऐड किया था, हम इसको भी रिमूव कर देते हैं और हम इसको भी रिमूव कर देते हैं। इसी तरह से जो बाकी की हमारे पास हैं हम इस सबको यहाँ से रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ, प्लस पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे मैं सोशल ऐड करता हूँ। तो वहाँ पर जो सोशल आइकन्स ऐड थे वो ये वाले थे, आर्कम लाइट सोशल काउंटर। इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से वो पूछ रहा है कि आप कौन सा स्टाइल ऐड करना चाहते हैं। मैं इसे ग्रे रहने देता हूँ। अब इसका यहाँ पर शो नहीं हो रहा, क्यों? क्योंकि हमने इसकी अभी सेटिंग नहीं की हमारे थीम के अंदर जाकर। उसके लिए मुझे डैशबोर्ड पर वापस जाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से डैशबोर्ड पर जाता हूँ और यहाँ पर अगर आप नीचे देखें यहाँ पे आपको आर्कम लाइट शो हो रहा होगा, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये सारे के सारे सोशल फील्ड्स आपको नज़र आ रही हैं। आपको वहाँ पर ऐड करने के लिए इन सबको यहाँ पर यू आर एल या यूज़र नेम देने पड़ेंगे। मैं यहाँ से रैंडम कोई यूज़र नेम यहाँ पर दे देता हूँ अपना ही, फेसबुक दे दिया मैंने, इसी तरह यही ट्विटर का दे देता हूँ, यूट्यूब का भी यही दे देता हूँ, वीमो। तो ये यहाँ अपने सारे के सारे जो यूज़र नेम हैं सोशल मीडिया अकाउंट्स के वो यहाँ पर हमें देने पड़ेंगे। लेट्स सी, ये मैं रैंडम दे रहा हूँ, यहाँ पर एग्जीक्यूट होते हैं या नहीं होते, और उसके बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ और कस्टमाइजेशन पर जाकर इसको कर देता हूँ मैं पब्लिश। पब्लिश करने के बाद मैं website पर जाता हूँ, इसे रिफ़्रेश करके चेक करते हैं तो ये website आपकी लोड हो चुकी है और यहाँ देखें आपके वो सारे के सारे सोशल मीडिया के जो अकाउंट्स हैं वो यहाँ पर शो हो चुके हैं।
तो हमने ये भी ऐड कर दिया है। अब हमने क्या करना है, अब अगर हम इस डिज़ाइन में देखें तो ये वाला हमने विजेट यहाँ पर ऐड करना है। तो वापस आते हैं यहाँ पर कस्टमाइज वाले पोर्शन में, यहाँ पे ऐड कर देते हैं और यहाँ पर हम ऐड करते हैं, ये बेसिकली हमारे पास टैब्स का विजेट है। यहाँ पे ये सहीफ़ा टैब, इस पर क्लिक करते हैं। ये देखें, ये आपका वो जो वाला पोर्शन जो वहाँ पर नज़र आ रहा था आपको यहाँ पर ऐड हो चुका है। और मैं इसको कर देता हूँ पब्लिश। जैसे मैंने पब्लिश किया है तो आपको यहाँ पर वो नज़र आ रहा है, तो ये भी हमारा ऐड हो चुका है। इस तरह से अगर हम थोड़ा और स्क्रॉल डाउन करें तो अगेन आपके पास ये सोशल मीडिया के आइकन्स हैं, यहाँ पे हमारे पास पिक्चर्स हैं, इसके अलावा यहाँ पे लॉगिन फॉर्म है और इस तरह से आपके पास डिफरेंट विजेट्स यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं। आप इसके अकॉर्डिंग जो जो विजेट्स चाहें अपनी website के अंदर ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल हमारे पास जो content है वो थोड़ा कम है, हमने ज़्यादा पोस्ट वगैरह ऐड नहीं की, तो हमने ऑलमोस्ट जो डिज़ाइन है वो अपना रेडी कर लिया है होम पेज का। यहाँ पर इस तरह से रिफ़्रेश किया हमने अपनी website को और हम एक दफ़ा पूरी पूरी website को एक दफ़ा देख लेते हैं। ये हमारा logo आ गया, ये हमारे मेन्यूज़ आ गए। ये ब्रेकिंग न्यूज़ में बेसिकली आपके पास वो पोस्ट आ रही हैं जो आपने लेटेस्ट अपलोड की हैं। ये देखें, जो आपने ये लेटेस्ट अपलोड की हैं पोस्ट वो आपकी ब्रेकिंग न्यूज़ में आएंगी। ये ब्रेकिंग न्यूज़ वही होती है जो आपके पास लेटेस्ट न्यूज़ होती है। जो भी आप लेटेस्ट ब्लॉग अपलोड करेंगे वो आपको यहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज़ के बार में शो हो रहा होगा। इसके नीचे हमारे पास ये ग्रिड था, हमने ऐड कर दिया। यहाँ पर हमने फैशन कैटेगरी ऐड कर दी, यहाँ पर हमने सोशल मीडिया ऐड कर दिया, यहाँ पर हमने पॉलिटिक्स की कैटेगरी ऐड कर दी, यहाँ पर हमने टैब्स ऐड कर दी हैं और हमने यहाँ पर रिसेंट पोस्ट ऐड कर दी। और ये फुटर को भी हमने सेट नहीं किया था, फुटर में हमारे डिज़ाइन में क्या था उसे देख लेते हैं एक दफ़ा। यहाँ पे हमारे पास logo था, इसके नीचे टेक्स्ट था, नीचे हमारे पास सोशल मीडिया है, इसको भी हम देख लेते हैं। दोबारा से हम कस्टमाइज़ में जाते हैं और इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं और अपने ये सबसे पहले ये पहला जो फुटर वाला एरिया है इस पर हम क्लिक करते हैं, फर्स्ट फुटर विजेट एरिया। यहाँ पे इसको हम कर देते हैं रिमूव, इसको भी रिमूव कर देते हैं और हम तमाम चीज़ों को हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं। तो यहाँ पर ये रिमूव हो चुका है। अब यहाँ पे मैं अपना logo ऐड कर देता हूँ, मैं यहाँ से इमेज ऐड करता हूँ और मीडिया लाइब्रेरी, और लाइब्रेरी में से ये मेरा logo यहाँ पर ऐड हो जाएगा। और इसके नीचे हमने कोई टेक्स्ट ऐड करना है तो यहाँ पर हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि टेक्स्ट पैराग्राफ, यहाँ पर आप कोई भी टेक्स्ट एंटर कर दें। तो हम यहाँ से कोई यहाँ से टेक्स्ट उठा लेते हैं यही वाला और इसको यहाँ पर इंटर कर देते हैं। तो ये मेरा टेक्स्ट आ गया। और अब हम सेकंड वाला इसको एडिट कर लेते हैं, सेकंड फुटर विजिट एरिया। यहाँ पे हम इसको कैलेंडर को रिमूव करके इस पर क्लिक करके हम यहाँ पर रिसेंट्स फॉर एग्जांपल यहाँ पर कमेंट्स यहाँ पर शो कर देते हैं। तो ये रिसेंट कमेंट्स यहाँ पर शो हो चुके हैं। अभी हमारे पास सिर्फ एक ही कमेंट है तो यहाँ पर सिर्फ एक कमेंट शो हो रहा है। और थर्ड पे चले जाते हैं। अगर आप यहाँ से इमेज रिमूव करना चाहते हैं तो हम यहाँ से इमेज रिमूव कर देते हैं और इसकी जगह पे वही जो हमने सोशल मीडिया ऊपर ऐड किए थे हम वो यहाँ पर भी ऐड कर देते हैं। तो ये यहाँ पर ऐड हो गया है। अगर हम इसकी थोड़ी सेटिंग चेंज करके फॉर एग्जांपल मैं ऐसे कर देता हूँ कलर्ड आइकन्स, तो ये देखिए ये वाला सेक्शन हमारे पास ऐड हो गया है और मैं इसे कर देता हूँ पब्लिश और अपनी website पर जाकर इसका एक दफ़ा हम रिव्यू देख लेते हैं। सो, यहाँ पर हम आगे ये हमारा फूटर भी जो है वो तैयार हो चुका है। अब लास्ट में ये वाली चीज़ रहेगी, ये बॉटम पे जो बार है अगर आपने इसमें कोई चेंजेस करनी हो वो आप बेसिकली थीम की सेटिंग में जाकर कर सकते हैं। लाइक अगर मैं अपने डैशबोर्ड पर जाऊँ यहाँ पर तो ये सहीफ़ा थीम सेटिंग्स में हम जाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन होगा फूटर सेटिंग में, इसमें जाकर ये वाला वो टेक्स्ट है तो हम कॉपीराइट को ऐसे का वैसे रहने देंगे। ये देखें powered by WordPress, design by, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डिज़ाइन बाय CS Concepts और इसका हम कर देते हैं सेव चेंजेस। Website पे जाते हैं, इसको रिफ़्रेश करते हैं तो बॉटम पर आप जाएंगे तो आप देखेंगे ये देखें डिज़ाइन बाय कॉन्सेप्ट, ये भी हमारा चेंज हो चुका है। तो हमारी website का होम पेज बिल्कुल रेडी है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा यहाँ तक कि किस तरह से आप पूरे पूरे पेज को डिज़ाइन कर सकते हैं। इस तरह से आप बाकी पेजेस भी, news page, about us, contact us का पेज भी यहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं। सो एक दफ़ा WordPress के डैशबोर्ड पर चलते हैं। ये हमारे पास डैशबोर्ड है, इसमें से ऑलमोस्ट हमने तमाम चीज़ों को डिस्कस कर लिया है। एक ही यूज़र वाला क्या है, ये बेसिकली यहाँ से आप अपनी website के यूज़र्स को मैनेज कर सकते हैं। आपकी website पे कौन कौन से यूज़र्स हैं, ऑल यूज़र पे जाकर आप चेक कर सकते हैं और कोई नया यूज़र आपने ऐड करना है तो वो भी कर सकते हैं। फ़िलहाल ये तलहा सिर्फ एक ही यूज़र यानी कि मैं ही ऐड हूँ। अगर आप कोई नया यूज़र ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास टूल्स हैं। टूल्स में बेसिकली आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का आपके पास ऑप्शन आता है। अगर आपने कोई डाटा किसी दूसरी website से अपनी website में ऐड करना है या इस website से आप डाटे को किसी दूसरे website पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसके लिए ये टूल्स आप बेसिकली इस्तेमाल कर सकते हैं। सेटिंग्स में क्या है इसको देख लेते हैं। इसमें बेसिकली आपके WordPress की बेसिक जो सेटिंग्स हैं, लाइक टाइटल क्या होगा, इसकी टैगलाइन क्या होगी, आपके WordPress website का यूआरएल क्या होगा, आपकी website के अंदर जो डेट्स होंगी उसका जो डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट क्या होगा, टाइम का फॉर्मेट क्या होगा, तो ये सारी चीज़ें आप इस सेटिंग्स के अंदर जाकर चेंज कर सकते हैं।
सो, हमने एक बेसिक सी ब्लॉग टाइप की एक website हमने तैयार कर ली है। अभी हमने फ़िलहाल होम पेज ही किया है, लेकिन अगर आपको ये होम पेज क्रिएट करना आ गया है तो आपके लिए बाकी दो से तीन पेजेस क्रिएट करना कोई भी मुश्किल काम नहीं है। ये आप प्रैक्टिस के तौर पर ख़ुद बनाएंगे ताकि एक दफ़ा आप प्रैक्टिकली तमाम के तमाम जो ऑप्शंस हैं, जो टूल्स हैं, उनको चलाना सीख जाए। तो देखा आपने कि किस तरह से हमने WordPress की मदद से बगैर कोई कोड लिखे पूरी की पूरी website को तैयार कर लिया। आई होप आपको इस पूरे प्रोसेस की समझ आ चुकी होगी, लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप एक दफ़ा इस पूरी वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं। फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आपकी हेल्प कर सकूँ। So don't forget to share our videos with your friends and family members. Thank you so much.